और विश्व भर में फैले भगवान बुद्ध के अन्युयाईयों को बुद्ध पुर्णिमा की बैसा गुद्ध सव की बहुत बहुत शुब कामना है ये मेरा सवबाग है कि मुझे पहले भी इस पवित्र दिन पर आप से मिलने आप सभी से आशिर्वार लेने का अउसर मिलता नहीं 2015 और 2018 में दिल्ली में और साल 2017 में कोलंबो में मुझे इस कारकम से जूड़ने का आपके बीच आने का मौका मिला था हाँ इस बार परिस्थित्या ही कुछ और है इसलिए आमने सामने आकर के आप से मुलाकात नहीं हो पा रहीगी साथियों भगवान बुद्ध का वचन है मनो पुब्बम गमा धम्मा मनो सेट्टा मनो मया यानि धम्म मन से ही होता है मन ही प्रधान है सारी प्रभुतियों का अगवा है इसलिए आपका और मेरा मन का जो जुड़ाव है उसके कारण सो शरीर उपस्तिती की कभी उतनी महसूस नहीं होती आपके बीच आना बहुत खुशी की बात होती लेकिन अभी आगात हमें वो परमीट नहीं करते हैं और इसलिए दूर से ही टेक्नोलोजी के माध्यम से आपने मुझे अपनी बात रखने का आउसर दिया इससे बढ़कर के संतोस और क्या हो सकता है साथ्यों लोगडाउन के इस विकट परिस्तितियों में भी वर्चुल बेशाग बुद्धी पुर्णेमा दिवस समारो इसके इस आयोजन के लिए अंतर राष्ट्रिय बाउद्ध संग प्रसंशां के पात्र है आपके इस अभिनव प्रयास के कारण ही इस आयोजन में विश्व भर के लाखो अन्युआई एक दूसरे के साथ जूट रहे लुंबिनी बोध गया सारनाथ और कुशी नगर के अलावा सी लंकागे स्री अनुराधा पूर्श्टुक और वास्टुवा मंदिर में हो रहे समारों को इस तरह एकी करण कितनी अध्वूत कल्पना है कितना सुन्दत द्रश्य है हर जगव हो रहे पूजा कारगमों का ओनलाइन प्रसारन होना अपने आप में अध्वूत अनुगोव है आपने इस समारों को कोरोना वैश्विक महामारी से मुकाबला कर रहे पूरी दुनिया के हेल्थ वरकर्स और दूसरे सेवा करिमियों के लिए प्रार्थना सब्ता के रुप में मनाने का संक्र्प लिया है करुणा से भरी आपकी इस पहल के लिए मैं आपकी सरहना करता हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसे ही संगठीत प्रयासों से हम मानवता को इस मुश्किल चुनोती से बहार निकाल पाएंगे लोगों की परेशानियों को कम कर पाएंगे साथियों प्रत्येग जीवन की मुश्किल को दूर करने के संदेश और संकल्प ने भारत की सब्यता को समस्कृति को हमेशा दिशा दिखाई है बगवान बुद्ध ने भारत की संस्कृति और इस महान परंपरा को बहुत सम्रुद्ध किया है वो अपना दीपक स्वयम बने और अपनी जीवन यात्रा में दूसरों के जीवन को भी प्रकासित करते रहे और इसलिए बुद्ध किसी एक परिस्तिती तक सिमित नहीं है सिद्धार्थ के जन्म सिद्धार्थ के गवतम होने से पहले और उसके बात इतनी शताब्दियों में समय का चक्र अनेक स्थितियों परिस्तितियों को समेटते हुए निरंतर चल रहा है समय बडला स्थिती बडली समाज की व्यवस्ताएं बडली लेकिन भगवान बुद्ध का संदेश हमारे जीवन में निरंतर प्रभामान रहा है ये सिर्फ इसलिए संभव हो पाया है क्योंकि बुद्ध सिर्फ एक नाम नहीं है बल्कि एक पवित्र विचार भी है एक ऐसा विचार जो पत्तेक मानव के रुदह में धड़कता है मानवता का मारदर्शन करता है बुद्ध त्याग और तपस्या की सीमा है बुद्ध सेवा और समर्पन का परियां है बुद्ध मजबूत इच्छा सकती से सामाजिक परिवर्तन की पराकाश्टा है बुद्ध वो है जो स्वयम को तपाकर स्वयम को खपाकर खुद को नुचावर करके पूरी दुनिया में आंद फैलाने के लिए समर्पीत है और हम सभी का सौभाई के देखिए इस समय हम अपने आसपास ऐसे अनेकों लोगों को देख रहे हैं जो दूसरों की सेवा के लिए किसी मरीज के इलाज के लिए किसी गरीब को भोजन कराने के लिए किसी अस्पताल में सफाई के लिए किसी सड़क पर कानून व्यवस्ता बनाये रखने के लिए चोबी सो घंटे चोबी सो घंटे काम कर रहे हैं भारत में भारत के बार ऐसा प्रतेग व्यक्ति विश्व के हर कोने में ऐसा प्रतेग व्यक्ति अभिनंदन का पात्र है नमन का पात्र है साथियों ऐसे समय में जब दुनिया में उथल पूथल है कई बार दुख दिराशा अतासा का भाव बहुत जाता दिखता है तब भगवान बुद्ध की सीख और भी प्रासंगीक हो जाती है भगवान बुद्ध कहते थे कि मानव को निरंतर ये प्रयास करना चाहिए तो वो कठिन स्थित्यों पर विजय प्राप्त करे उनसे बाहर निकले ठक कर रुख जाना ये विकल्प नहीं हो सकता आज हम सब भी एक कठीन परिस्तिती से निकलने के लिए निरंतर जूटे हुए है साथ मिलकर काम कर रहे है भगवान बुद्ध के बताए चार सत्य यानि दया करोना सुख दुख के प्रती समभाव और जो जैसा है उसको उसी रूप में स्विकार रहा है ये सत्य निरंतर भारत भूमी की प्रेना बने विये है आज आप भी देख रहे हैं समर्थ असमर्थ से अलग हमारे लिए संकट की एक घड़ी सहायता करने की है जितना संबो हो मदद का हाथ आगे बढ़ाने की है यही कारण है कि विश्व के अनेक देशों ने भारत को इस मुश्किल समय में याद किया और भारत ने भी हर जरुरत मन तक पहुँचने में कोई कसर नहीं छोड़ी है भारत आज प्रतेग भारत वासी का जीवन बचाने के लिए हर संभव प्रयास तो करी रहा है अपने वैश्विक दाइत्वों का भी उतनी ही गंबिरता से पालन कर रहा है साथियों भगवान बुद्ध का एक एक भचन एक एक उपधेश मानवता की सेवा में भारत की प्रतिविद्धता को मजबूत करता है बुद्ध भारत के बोथ और भारत के आत्मबोथ दोनों का प्रतीक है इसी आत्मबोथ के साथ भारत निरंतर पूरी मानवता के लिए पूरे विश्व के हित में काम कर रहा है और करता रहेगा भारत की प्रगति हमेशा विश्व की प्रगति में सहायक होगी साथियों हमारी सफलता के पैमाने और लक्ष दोनों समय के साथ बदलते रहते हैं लेकिन जो बात हमें हमेशा ध्यान रखनी है वो ये कि हमारा काम निरंतर सेवा भाव से ही होना चाहिए जब दूसरे के लिए करुणा हो संबेदना हो और सेवा का भाव हो तो ये भावनाए हमें इतना मजबूत कर देती हैं कि बड़ी से बड़ी चुनोती से आप पार पा सकते हैं सुपबुद्धम पभुजन्ती सदागोतम सावका यानि जो दिन रात हर समय मानोता की सेवा में जूटे रहते हैं वही बुद्ध के सच्चे अनुआई हैं यही भाव हमारे जीवन को प्रकाशमान करता रहे गतिमान करता रहे इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत बहुत आभार इस मुश्किल परिस्तिते में आप अपना अपने परिवार का जिस भी देश में आप है वहां का ध्यान रखे अपनी रक्षा करें और यथा संभव दूसरों की भी मदद करें सबका स्वास्त उत्तम रहे इसी मंगल कामना के साथ मैं मेरी बाणी को विराम देता हूं धन्यवाद सर्व मंगलं हूं अ पस्ट करो दो अ हूं अ